हेलो गुड मॉर्णिंग स्टुडंट तो आज में ले रही हूं क्लास सेकंड सेंडर्ड आपको फिर से स्वागत करती हूं ओनलाइन क्लास ओके बच्चों तो हमारे हमारे जब स्कूल स्टार्ट था ना बच्चों हमने रिम जिम टू और हिंदी रिडर में बहुत से से कुछ पाट कवीता हमने देखे थे जैसे के रिम जिम टू में हमने देखा था बच्चों उट चला उसी के साथ हमने लिया था उन्ट चला कविता, भालू ने खेली फुटबॉल, म्याओं में ओ एक कविता थी, उसी के साथ अधिक बलवान कौन, और दोस्त की मदद, यह हमने पांच तक रिम जिम टू में हमने पढ़ा था ना बच्चों, तो बच्चों, ओनलाइन क्लास है तो भी आप अपने घर में ड इंदी रिडर में भी ई तक हमने अब्यस पढ़ा था, ओके, आज इसका कोशन अंजर आपको में देने वाली हूँ, उससे पहले और एक बार आपको इसकी पहचान दो बार आपको समझाती हूँ, ओके, तो बच्चों, जैसे कि इस वर में हमने पढ़ा था कि ओ आई, ओके, जैसे कि इहां देखो, ओ, आ, इ, ओके, तो बच्चों, टोटल हमारे आहार तक हमने स्वर पढ़ा है, उसी के साथ हर एक स्वर का अब बैस हम पढ़ रहे हैं, जैसे कि क, क में ओका आवाज आता है, यहीं क, उसका उच्चर ओ में खत्म होता है, उसकी पैचान क, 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 प्लस ओ, यहीं क, ओका अब्यस हमने पढ़ाता, आ का अब्यस में हमने क्या पढ़ाता, आ की पैचान क्या थी बच्चों बोलो, आ की पैचान, उसके साथ जो एक खड़ा लक काना है यह ख़डालकितर यह कि पहचान है आप के बंचन में आता यह जैसे की का कर दो है एक काना आपको देखेगा यह ख़डालकितर आपको दिखएगई अ इसमिल्जल से आवज आता है कोण सांपे क में बंचन आया जाए यहां का खा गा कौन सभी या यह जब खड़ा लगिर इसके पीछे आएगा ना बच्चो तो इसमें आ का अब्यास है समझ मैं आ गया यहनि आ आता है आ का आवाज आता है उसी के साथ मैंने इ सिखाया है आपको हिंदी स्वर में इ इ आवाज दो बार है एक छोटा ई एक बड़ा ई ओके हमने आ का अब्यास पड़ा आ का अब्यास पड़ा है हमने उसी के साथ हम पड़ेंगे किस्रा अब्यास जो था नगा इ इ की पहचान क्या है बच्चो आपको मलूम ने इको आप वेंजन में या स्वर में कैसे आएगा यह जैसे कि इसकी पहचान खड़ा लकीर और एक विलांटी है लेकिन कब आता है यह सुनो जैसे कि एक वेंजन या स्वर लो आप इसकी सामने खड़ा लकीर और एक विलांटी यही पहली विलांटी बोलते हैं क पर पहली विल इपना फिल विलांटी की आपको जाना है आपको घ्षक्ष हार्टन फलन फिलांती की एक विलांटी हे न ए, ए होता है, इसकी पैचान, A है बच्चो, तो हमने चोता क्या बढ़ा था हमने? जैसे कि AE बढ़ा वाला E ओके, E की पैचान क्या है? बढ़ा E, जैसे E से E का अपने बढ़ा था ना, उसकी पैचान है जैसे कि K पर इसके सामने आपने खडा लकीर विलांटी दिया था यहीं पहली विलांटी आप इसकी यहां देखो कह यहां खडा लकीर और विलांटी यहीं दुसरी विलांटी की नेक्स्ट बच्चों खब पर दुसरी विलांटी की यहीं खडा लकीर और इसे गोल करना है की यहां यहां वर ना सकते हैं यहां इसकी दुसरी विलांटी है गव पर दुसरी विलांटी गी ऐसे बहुत से यहां वर ना सकते हैं विंजना सकते हैं यहां इसकी दुसरी विलांटी जो है न ए की पहचान है बड़ा वाला इ ओके बचो तो आपको मैंने शॉट कट ली आपको अब्यास आपको समझाया है जैसे A का अब्यास, A का अब्यास E का अब्यास और A E का अब्यास, ओके हर एक की पहचान आपको मैंने समझाया है जैसे कि इसका काना है यानि A की पहचान है यहाँ पहली विलांटी और एक दुसरी विलांटी, तो जो हमने क्लास में पढ़ा था एका अब्यास पूर आपको मैंने परफेक्ट पढ़ाया है लेकिन और एक बार रिवाइंड करूंगे यहां जैसे कि एका अब्यास पेज नंबर है बाइस ए से एक हर एक शब्द जो है न बच्चो ए है देखो एक शुगर केन ए से इसाई यानि इसाई यानि क्रिशन होते हैं यहां देखो हर एक वर्स में ए आये है क्रिशन ए से इट इट इनि ब्रिक इसे इद इद इनि हमारा त्योहार है बच्चो ओके तो अब ए की पहचान है न तो दुसरे शब्दों में कैसे बदल जाती है आपको पहचानना है कैसे पहचानना है यहां देखो हर एक शब्द के पीछे एक खड़ा लकीर और एक मिलांटी आता है इसकी पहचान क्या समझोगे आप यहां विंजुन के पीछे यानि खड़ा लकीर और एक मिलांटी आता है यह बड़ा वाला ई है च यहाँ देखो च से बनता है क्या है ची से चिता ती से तीर खी से खीर जी से जीभ डी से गाड़ी ओके यहाँ देखो हा से हाती म से मचली यहाँ आपको कहाँ देखो दुसरी विलांटी कहाँ दिख रहा है जैसे कि थी यहां देखो दुसरी विलांटी दिख रहा है यानि ई है मसे मचली में ली है मसे माली में यहां ली को दुसरी विलांटी है और पसे परी में भी रीब को दुसरी विलांटी है तो बच्चों यहां देखो ई स्वर से बने वाक्य आज आपको देखना है इस वर्षे बने वाक्य यहाँ देखो आपको सीखना है आज आपको जैसे की हर एक वर्ट्स में दुसरी विलांटी दिखेगा आपको मैं यहाँ टिक करके दिखाती हूँ जैसे की चाची, खीर, मीठी बनानी है यहाँ देखो एक बच्चा चाची को बोल रहा है चाची, खीर, मीठी बनानी है यहीं चाची में चीजों है ना बच्चों यह दुसरी विलांटी है समझ मैं यहाँ? खीर में भी दुसरी विलांटी है मीठी में तो पूरा ही दुसरी विलांटी से ही बना है मी पर दुसरी विलांटी मी ठपर दुसरी विलांटी ठी मीठी ब न न नी नी यानि दुसरी विलंटी है एक तो समझ में आ गए आपको दुसरी विलंटी यानि इकी पहजान रानी रानी की दादी कहानी सुनाती है यानि रानी की कहानी रानी की दादी रानी में नी दुसरी विलंटी है नी पर की कपर दुसरी विलंटी दादी दी कहानी भी दुसरी विलांटी है सुनाती दी भी दुसरी विलांटी है रानी की दादी कहानी सुनाती है उसी के साथ नीरज जिल से मचली ला यह नीरज जो है बाहर जा रहा है ताला की ओर जिल के ओर तो क्या करना है उसे क्या लाना है मचली लाना है क्या लाना है बच्छो मचली यहाँ देखो नीरज में नी नीरज जो दुसरी विलांटी है जील से जील मचली ला मचली में लिये दुसरी विलांटी है आप देखो रीता दही लाकर रख रीता जो है बच्छो यह रीता रीता है न, दही, आप दही खाते हो न, रीता में र पर दुसरी विलांटी री, ता, दही में ही ये दुसरी विलांटी है, रीता दही लाकर रख, ओके, माली, पेली, शीशी लाया, यहाँ देखो आपको देख रहा है, पेली, शीशी, यहाँ यलो रंग का है, माली, माली में ली यह दुसरी विलांटी है, पेली पूरा दुसरी विलांटी है, शीशी यहाँ यह दुसरी विलांटी से बना है, लाया, ओके, तो बच्चों हर एक वर्ड्स में ज़्यादा तर आपको दुसरी विलांटी के शब्द मिले हैं तो आप भी अपने बुक में लिखो जैसे कि और एक बार में समझाती हूँ चाची खीर मिटी बनानी है रानी की दादी कहानी सुनाती है नीरत जिल से मचलिला रीता दही लाकर रक माली पीली शिशी लाया तो बच्चो आप हम देखेंगे आपको मैं डेली क्लासिस में पढ़ाती थी थी न जैसे कि आपको डेली आपकी घर में जब आप हिंदी का वर्क करते हो न यह कंपलसरी बहुत इंपोर्टन्ट है बच्चो यह आपको पढ़ना है जैसे कि घर पर दुसरी विलांटी घर पर दुसरी विलांटी ज्यापड दुसरी विलांटी चाईचे हैẹn अचाए है वीचा का पाईचे है कि अचाए है कि अचा है इव्थ है और एले ने लिए हैं झाए है